आप सभी को आज ले चलेंगे organic जो हमने सब्जियाँ घर में खुद उगाई हैं, उसको दिखाते हैं आज। हमने एक छोटा सा प्रयास किया है, देखते हैं क्या बनता है उससे। ये हमने बनाया था, यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाया था, पॉली हाउस बनाया था। इसके ऊपर से हमने अभी तरपाल हटा दी है क्योंकि अभी ना ही कोहरा पड़ रहा है और ना ही इतनी गर्मी है, ना ही इतनी धूप है और ना ही इतनी सर्दी है। नॉर्मल अभी मौसम जो है मतलब समान मौसम है तो इसीलिए हमने यहाँ से तरपाल हटा दी है। तो ये सब्ज़ियाँ हमने लगाई थी, जो भी इसमें बीज बोए थे हमने, वो तरपाल के अंदर लगाए थे। जब हमारी तरपाल का काम ख़त्म हो गया, हमने तरपाल जो है हटा दी। अब देखते हैं यहाँ पे उगा क्या क्या है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको मैं बता दूँ, जो organic धनिया ये हमने उगाया है यहाँ पे, और बहुत बढ़िया उगा था यहाँ पे। ये उसके साथ साथ ये मूली, ये देखिए मूली ये उगाई है। मतलब जो जो चीज़ें हमने उगाई थी वो सारी उगी हैं। ये ये सारी जितना भी है ये सारी मूली है। इसके साथ साथ ये भिंडी जो हमने यहाँ पे उगाई है, और भिंडी भी जो है वो बाहर आने वाली है, अभी निकल रही है भिंडी। ये देखिए आप, ये सेंटर में सारी जो है भिंडी है। ये बीन्स फलियाँ जो हैं, फलियाँ यहाँ पे उगाई थी, ये हमारी फलियाँ हैं। ये भी अच्छे तरीके से यहाँ पे ये देखो फलियाँ लगना शुरू हो गई हैं। कल तक जो है हमने इसकी एक आध सब्जी जो है निकाल लेनी है। जैसे ये देखो, ये देखो बीन्स जिसको हम बोलते हैं, ये देखो, ये देखो, ये घर की फलियाँ। ये organic खेती है और इसमें कोई भी हमने यूरिया डाया वगैरह कुछ नहीं मिक्स किया हुआ है। ये जो नेचुरल खाद होती है, गाय का भैंस का गोबर वगैरह, उससे जो बनाई गई खाद है, उससे ये सारी सब्जी जो है हमने उगाई है। और मेरे ख्याल से ये हाइजीनिक भी होगी और बढ़िया भी होगी, खाने में स्वादिष्ट भी होगी। ये देखेंगे, ये सारा टमाटर है, इसके साथ साथ और टमाटर भी बढ़िया तरीके से उगा है। ये एक छोटा सा था, ये सोलह बाय छब्बीस का हमने पॉली हाउस यहाँ पे तैयार किया था। सोलह बाय छब्बीस के पॉली हाउस में ये इतनी सारी सब्जियाँ हमने यहाँ पे उगाई हैं। बीन्स होगी, भिंडी होगी, फलियाँ होगी, फिर मूली होगी, धनिया हो गया, टमाटर हो गया। टमाटर भी बहुत बढ़िया जो है फल लगा है टमाटर को। ये खीरा, ये आपको खीरे की बेल जो है ये भी दिखाएँगे, खीरा कितना लगा है यहाँ पे, ककड़ी भी लगाई है, खीरे भी लगे हैं। ये देखिए टमाटर कितने बढ़िया जो है टमाटर लगे हैं, ये सारे organic हैं। इसमें कोई भी इसमें हमने आ, क्या बोलते हैं यूरिया का या फिर डाया का कोई इस्तेमाल नहीं किया है और बहुत अच्छे जो है ये टमाटर देखेंगे, साइज़ भी अच्छा है और ये एक एक टमाटर के ऊपर जो है कितने सारे जो है टमाटर लगे हुए हैं, ये देखेंगे। बहुत अच्छा फल जो है टमाटर का ये मिल रहा है। अब ये लाल होंगे टमाटर तो काफ़ी सारे टमाटर यहाँ से हम लोग लेंगे, ये देखेंगे। अब आपको बताते हैं खीरा, खीरा लगाया था हमने यहाँ पे, ये ये खीरे की बेल है, ये सारी इसमें खीरे लगे हुए देखते हैं कहीं। ये देखिए, ये देखो खीरे लगना शुरू हो गए हैं। इसमें से हमने खीरे दो चार उतारे भी थे, ये देखेंगे आप खीरे, ये organic हैं, ये अभी छोटे छोटे हैं, जब बड़े हो जाएंगे फिर लगेंगे। ये बीच में भी लगे हुए हैं, ये देखेंगे, ये लगा हुआ है एक, फिर एक ये लगा हुआ है, ऐसे करके बहुत सारे यहाँ पे खीरे भी हमें खाने को मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं कि कितनी सारी चीज़ें हमने यहाँ पे उगाई हैं एक सोलह बाई छब्बीस के पाली हाउस में। तो मैं चाहूँगा कि जिन लोगों के पास थोड़ा बहुत ज़मीन है, गार्डन है घर में, उसको एक छोटा सा प्रयास करना चाहिए और इस तरह का प्रयास जो है मेरे ख्याल से ज़रूर सफल होगा। हमने भी एक छोटा सा, मैंने खुद जो है एक छोटा सा प्रयास किया था कि देखते हैं कि हम सब्जियां उगा पाते हैं, बेमौसमी सब्जियां हम यहाँ पे उगाएंगे। ये देखिए, उसके साथ पाली हाउस के बाहर अभी जिन सब्जियों का मौसम है हमने वो वो भी यहाँ पे लगाई हुई हैं, ये भी हमारे तैयार हैं। ये ये देखिए, ये प्याज हमने एक छोटा सा इतना सा हिस्सा जो है प्याज के लिए रखा था कि इसमें प्याज उगाते हैं, देखते हैं कैसा रहता है। ये पालक हमने उगाया है यहाँ पे, ये भी ऑलमोस्ट आ गया है, ये देखिए। तो छोटा सा प्रयास आप भी कर सकते हैं और बिल्कुल सफल होगा आपका प्रयास भी, जिस तरह से मेरा किया हुआ प्रयास जो है सफल हुआ है। organic खाएं, सेहतमंद रहें।